इन लोगों में एक खोड सी लगी है मुस्लिम आरक्षन देने का बिहार के अंदा लालू जी पहले ही बोल चुके हैं कि मुसल्मानों को सभी मुसल्मानों को आरक्षन मिलना चाहिए कि आरक्षन यही ओपीसे और सेस्टी का आरक्षन मेंसे ही बांट करके गुसल्मानों को देना चाहते हैं हो ऑबसाब इसम्रावमवेटकर ने बिरौथ किया था इसका मुसलिम हुरक्षन का तो कि 23 धर्म के आधार पर भ्रॉभाज से हnewदानी में वाबसाब भीम्रावमवेटकर जीने भारत की सम्मजान सबह alot इसका पुर्जोर भी रोत किया था, लेकिन उस सब के बाप जो था, कॉंग्रेस और उसके सहयोगी इंडी गड़बंदन से जुड़े वे दल हैं, इन लोगों में एक होड़ सी लगी है, मुस्लिम आरक्षन देने का, और कॉंग्रेस का इत्यास तो इस मामले में बहुत दागी रहा है, 2006 में जस्टिट रंगनाथ मिस्टरा कमिटी गठित करके, कॉंग्रेस ने OBC का हिस्सा काट करके, मुस्लिमों को देने का कुछित प्रियास किया था, जब यूपिय गॉर्मेंट थी, ऐसे ही कॉंग्रेस ने जस्टिट राजिंदर सच्चर की अध्यक्स्ता में कमिटी बना करके, अनुसुचित जाती के आरक्षण में सेंद लगाने का प्रियास किया था, कुछ मुस्लिम जातियों को अनुसुचित जाती में सामिल करने का पुछित प्रियास किया था, सरकार थी। नों ने उस वहां के OBC के आरक्षण को मुसल्मानों को दिया था। कॉंग्रेस की करनाटक सरकार ने मुसल्मानों की सभी जातियों को OBC में सामिल करके OBC के आरक्षण में सेंद लगाया है। वेस्ट बंगाल के अंदर TMC ने 2010 में 118 मुसल्म जातियों को OBC में सामिल करके पिसले 14 वर्स से लगातार OBC के आरक्षण के अधिकार पर उन्होंने पूरी तरह एक प्रकार की डखेती डाली है। अब धन्यवाद देना चाहेंगे कुलकता हैकोड को जिन्होंने TMC के इस प्रकार के असम्मेधानिक किर्टी पर जोड़दार तमाचा मारा है और धार्मी का अधार पर आरक्षण असम्मेधानिक है। बात इस पस्ट कहते हुए उन्होंने सभी मुस्लिम जातियों को इससे बाहर किया है। इसी प्रकार से बिहार के अंदर लालू जी पहले ही बोल चुके हैं। कि मुसलमानों को सभी मुसलमानों को अरक्षण मिलना चाहिए। इसका मत्तव अरक्षण कहां से मिलेगा या अरक्षण यही वबी से और S.E.S.T. का अरक्षण मैंसे यह बांट करके मुसलमानों को देना चाहते हैं। और समाजवादी पार्टी तो अपने जन्मजात हिंदो बिरोध अनुसुचे जाती जन्जाती और पिछडी जाती की बिरोध का नाम ही इन्हों ने बना दिया उसका प्रिया ही बना दिया है चायवा राम जन्म भूमिका बिरोध रहा हो राम भक्तों पर गोली चलाने का रहा हो या फिर दो हजार बारा और दो हजार चौदा के अपने एलेक्शन मेने फैस्टों में समाजवादी पार्टी ने मुस्लिमों को आरक्षण देने की वकालत की थी और यहां तक इन्होंने सरारत की थी कि तुष्टी करण की हथ बात करते हुए उत्तरप्रदेश के अंदर उत्तरप्रदेश की उस समय की बीस करोड़ की आबादी की सुरक्षा के साथ खिलवार करते हुए पीएसी की चववन कंपनियों को इन्होंने समाप्ति किया था और उस समय उन्होंने पीएसी की भरती जो निकाली की उसमय उन्होंने परियास किया था कि पंद्रव फिस्टी मुसलिम आरक्षण हो माने ने आएले को अस्तक्सेव करना पड़ा था ये जो होड है एक खतरनाक होड है बाबा साब भिम्रोंबेट करने बिरोध किया था मुसलिम आरक्षण का क्योंकि देश धर्म के आधार पर विभाजी तो था और उन्होंने कहा था कि धर्म के आधार पर कोई भी आरक्षण देश के अंदर नहीं होना चाहिए अनुसोचित जाती जन जाती को आरक्षण भारत के सम्मिधान के द्वारा दिया गया है मंदल कमिशन के सिपारिशों के आधार पर OBC को आरक्षण का लाग दिया गया है भारती जनता पार्टी S.C.S.T.A.R. OBC के आरक्षण को सुरक्सित रखने के लिए किसी प्रकार के मुस्लिम आरक्षण का भी रोत करती है और दूसरा मुस्लिम आरक्षण और सम्मिधानिक भी है और अगर इस प्रकार की कुपर्था को धोपने का प्रियास होगा ते देश की अखंड़ता के लिए एक चुनती होगा कि मुस्लिम आरकार के लिए रगर सम्मिधानिक ओपने के लिचा Liए